हेलो।
हाय साहिल बात कर रहे हैं?
जी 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 साहिल बात कर रहा हूँ।
हाय साहिल मैं रोहित बात कर रहा हूँ मैं एक एड एजेंसी से हूँ।
ओके।
तो अ, आप मिमिक्री आर्टिस्ट है राइट?
जी मैं मिमिक्री कर लेता हूँ।
तो हमारे पास एक रिक्वायरमेंट थी।
आप बताइए सर आपको किसकी मिमिक्री करवानी है? मैं सब कर लेता हूँ।
अरे वाह यार बहुत बढ़िया एक रिक्वायरमेंट आई थी नवाजुद्दीन सिद्दीकी की मिमिक्री करनी थी।
बिल्कुल बिल्कुल कर लूँगा सर कोई दिक्कत नहीं है।
हो जाएगी?
हाँ हाँ।
सही है सही है। और डेट्स की कोई प्रॉब्लम तो नहीं रहेगी ना आपकी?
नहीं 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 बस पैसे बरोबर देख लेना थोड़ा हिसाब से आगे पीछे कर लेना।
देखो टैलेंट अगर होगा तो पैसा हम फेंक देंगे पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बिल्कुल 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 है।
ठीक है तो फिर एक काम करते हैं आपका ऑडिशन मैं अभी फ़ोन पे ही ले लेता हूँ क्योंकि अल्टीमेटली डिसीजन जो है वो मैंने ही लेना है।
हाँ हाँ। चलेगा चलेगा। बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप कोई एक डायलॉग बोल के दिखाओ ज़रा नवाज़ भाई का।
ठीक है।
हम्म।
माँ कसम कभी कभी अपने को लगता है ना साला अपन भगवान है।
अच्छा अच्छा नाइस। तो मैं तुम्हें एक चीज़ और बता देता हूँ कि एक और कंटेंडर है अ, हमारे साथ वो भी अभी कॉल पे ही है। तो बस दो लोग हो तुम दोनों में से जो भी बढ़िया करेगा उसको मैं ये पार्ट दे दूँगा।
अच्छा ठीक है।
ठीक है तो एक बारी उनसे भी सुन लेते हैं। अ, भाई साहब अ, आप भी एक बारी बोल के दिखा दीजिए नवाज़ की आवाज़ में एक डायलॉग।
हाँ।
अच्छा एक कोई वाला डायलॉग?
हाँ जो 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 इन्होंने बोला वही वाला बोल दो।
माँ कसम कभी कभी लगता है पुनिश भगवान है।
हाँ ये सही लग रहा है मुझे ये सही लग रहा है मुझे।
मेरे को सर मैं एक बात बताऊँ क्या ये
चलो रुक जाओ रुक जाओ कोई बात नहीं एक अगर तुम्हें तुम एक और चांस ले लो ना कोई और डायलॉग बोल के दिखा दो।
ठीक है ठीक है। कोई और डायलॉग बोलूँ?
हाँ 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 बोलो ना।
मैं पंद्रह मिनट तक अपनी सांस रोक सकता है मौत को छू के कैसे वापस आ सकता है मालूम क्या?
हम्म अब दूसरे वाले का भी सुन लेते हैं एक बारी ज़रा।
मैं पंद्रह मिनट तक अपनी सांस रोक सकता है, मौत को छू के टक से वापस आ सकता है।
हाँ तुम्हें क्या लग रहा है तुम खुद बताओ एक बारी किसका बेटर है?
मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मेरी आवाज़ में ज़्यादा दम है।
अच्छा अच्छा।
मुझे लग रहा है मेरी में है दस सर।
ये मेरे को मेरे को इनका लग रहा है कि ये थोड़ा रियल बनने के चक्कर में कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग कर ले रहे हैं।
अच्छा अच्छा हो सकता है।
पता नहीं इनका तो पता ही नहीं चल रहा सर, मुंह से बोल रहे कहाँ से बोल रहे हैं ये।
मुझे भी यही लग रहा है मुझे भी यार ऐसा लग रहा है कि तुम्हारी आवाज़ में वो बात नहीं आ रही है।
सर ऐसा कैसे? सर ऐसे थोड़ी बोल सकते हैं आप।
चलो एक काम करते हैं ना एक और एक और कर लेते हैं ना एक और करके देख लेते हैं। बताओ आप आप एक और बोल दो डायलॉग।
अच्छा ठीक है।
हम्म।
बाप का दादा का भाई का सबका बदला लेगा तेरा फैजल। जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं इसके माँ का।
हम्म सही लग रहा है पर ये एक बारी नवाज़ की आवाज़ में करो ना ये तो तुमने किसकी आवाज़ में किया है?
माँ कसम अभी अपन नवाज़ की आवाज़ में कर रहा है।
पता नहीं
अभी थोड़ा अपन ऐसा बदलेगा ना तो समझ में आएगा धीरे धीरे।
हम्म। अच्छा जो मेरे साथ दूसरा कंटेस्टेंट एक बार उनसे आप भी एक बार बोल के दिखाइए।
डायलॉग क्या है सर?
डायलॉग आप बोल दीजिए बाप का दादा का जो।
हाँ। बाप का दादा का भाई का सबका बदला लेगा तेरा फैजल।
मुझे तो यार ये बेटर लग रहा है पता नहीं क्यों।
सर मुझे भी मेरा ही बेटर लग रहा है पता नहीं वो पता नहीं कहाँ से बोल रहा
है ना?
सर सबको अपना ही बेटर लगता है सर ऐसा थोड़ी होता है।
है।
नहीं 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 रुको मैं करके दिखाता हूँ। बाप का दादा का मेरे को अपना बेटर नहीं लग रहा है सबको अपना बेटर लगता ही नहीं है भाई। डायलॉग डायलॉग सबको अपना बेटर नहीं लगता है। तो मेरे हिसाब से अगर हम तीन में से दो लोगों को लग रहा है कि ये दूसरे वाले बंदे का बेहतर है तो दूसरे का ही फिर फाइनल करते हैं।
नहीं नहीं सर ऐसा थोड़ी होता है। मेरे को मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरी सबसे ज़्यादा बेस्ट है और मैं ही बेस्ट हूँ सर।
ऐसा तुम्हें लग रहा है ना?
वक्त बर्बाद कर दिया आपने मेरा ये सब ऐसा।
अच्छा एक बात सोचो ना अभी हम कितने लोग हैं? हम तीन लोग हैं बात कर रहे हैं ना? तीन। तीन में से जो दो को लगेगा वही सही है ना?
जी।
ज़ाहिर सी बात है।
नहीं नहीं तो आप और किसी और से पूछवाइए ऐसा आपको लग रहा है तो।
रुकिए एक मिनट रुकिए आप ज़रा। आप आओ इधर मैडम आप इधर आइए। आप इधर आओ।
हम्म।
अभी मैडम डिसाइड कर लेंगी। अब एक लास्ट डायलॉग बुलवाते हैं और जो मैडम भी यही है जो डिसाइड हो जाएगा हो जाएगा। डन।
डन है डन है।
ठीक है डन है। अभी एक मिनट रुको पहले तुम मत बोलो ठीक है? रुको आप बोलिए।
मेरी मूवी टिकू वेड शेरू रिलीज़ हो रही है तेईस जून को प्राइम वीडियो पे देखना ना भूले।
बोलो एक बारी तुम अब।
मेरी मूवी रिलीज़ हो रही है टीकू विद शेरू तेईस जून को
नहीं नहीं।
अमेज़न प्राइम पे।
किसका बेटर लग रहा है?
ये ये ओरिजिनल ओरिजिनल नहीं नहीं एक भी रुपया नहीं।
ये भी बता दो कि मैंने आपको कुछ दिया नहीं अभी वो लगे कि उसको। हाँ।
सुन लिया तुमने?
एक काम करता हूँ सर मैं भी अपने लोग बुला लेता हूँ यहाँ से। आपको भी लगेगा फिर ऐसे थोड़ी होता है सर।
अच्छा ठीक है ठीक है।
मैं इतनी इतनी शिद्दत से कर रहा हूँ सर ऐसे मत करो।
एक एक फाइनल काम करते हैं सुनो। तुम खाली अपना नाम बोल दो। एक लाइन में अपना नाम बोल दो। मेरा नाम डैश है। बोल दो बस। बोलो।
मेरा नाम साहिल है।
और मेरा नाम नवाजुद्दीन सिद्दीकी है।
देखा अभी भी ओवर एक्टिंग कर रहा है।
अरे भाई नहीं मेरे भाई नहीं साहिल। हमारे साथ सच में नवाजुद्दीन सिद्दीकी हैं भाई। मैं pankit बात कर रहा हूँ रेडियो मिर्ची से और सच में मेरे साथ nawazuddin siddiqui हैं अभी।
क्या बात कर रहे हो सर?
<laughs> अभी अब कैसे अब तुम्हें यकीन कैसे दिला दे मैं ये सोच रहा हूँ यार। क्योंकि तुम तो खुद इतनी बढ़िया मिमिक्री कर रहे हो।
अभी मैं इतना कभी कभी मेरे को ऐसा लगता है कि मैं नवाज़।
<laughs> सही है सही है।
नहीं भाई नहीं। अपना बैंक बैलेंस चेक कर लो सारी गलती निकल जाएगी दिमाग से। ऐसा कुछ नहीं है।
बहुत अच्छा किया यार।
<laughs> बहुत अच्छा किया तुमने भाई।
बिल्कुल।
थैंक यू सो मच भाई। और तुम्हें काम मिल चुका है।
Thank you so much
बाय द वे तुम्हें बता दूं मैं मेरे पास सच में एक अपॉर्चुनिटी आई थी। एड एजेंसी ने मुझे कॉल किया था और बोला था और तुम्हारा वॉइस शॉर्टलिस्ट हो चुका था। तो हमने सोचा कि अब नवाज़ भाई स्टूडियो में आए हैं मूवी प्रमोट करने तो तुम्हें बता दिया जाए।
क्या बात है।